और अब बात DGGI जयपुर जोनल यूनिट की सफलता की, तो इस यूनिट ने अब तक 1000 करोड़ रुपए से ज्यादा की कर चोरी उजागर की है। यूनिट ने 1 जुलाई 2017 से 31 मार्च 2018 तक छह सौ बहत्तर दशमलव पांच एक करोड़ और 1 अप्रैल 2018 से 20 जून 2018 तक 330.30 करोड़ रुपए की कर चोरी के मामले पकड़े। DGGI की इस सफलता को लेकर ADG राजेन्द्र कुमार से खास बातचीत की संवाददाता विमल कोठारी ने।
एक जुलाई 2017 से जीएसटी कानून लगा और इस कानून के लगने के साथ ही ये उम्मीद होने लगी कि जीएसटी के बाद कर चोरी पर लगाम लगेगी। DGGI ने अब तक जो इन्वेस्टिगेशन की है, उस इन्वेस्टिगेशन में ये सामने आया है कि करीब 1000 करोड़ के आसपास की कर चोरी अकेले राजस्थान में हुई है। हमारे साथ राजस्थान में DGGI के प्रभारी और ADG राजेन्द्र कुमार जी हैं। हम उनसे जानते हैं आखिर ये 1000 करोड़ की जो कर चोरी है, इसके पीछे जो DGGI के अधिकारियों को सफलता मिली है उसका राज क्या है। सर, ये कर चोरी इतनी सारी उजागर हुई है, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
आ, पहले तो मैं स्पष्ट कर दूं कि ये जो आपने 1000 करोड़ बताया इसमें थोड़ा सा अंतर है। ये इसमें से 672 करोड़ जो है वो जुलाई 17 जब से जीएसटी आया और मार्च 18 तक है, और जो बचा हुआ अमाउंट है वो अप्रैल 18 से 18 जून 2018 तक का है। और इसमें हमने रियलाइजेशन जो किया है जुलाई 17 से मार्च 18 तक वो 15 करोड़ 31 लाख का है, और अप्रैल 2018 से 18 जून 2018 तक का है, उसमें तकरीबन 10 करोड़ का हमने रियलाइजेशन किया है।
सर, DGGI ने पिछले कुछ समय में कुछ गिरफ्तारियां भी की है, कुछ केसेस भी बनाए हैं, तो क्या गिरफ्तारी करने से आपकी जो रिकवरी प्रोसेस है उसको कोई गति मिली है?
देखिए, जो गिरफ्तारियां हुई हैं उसका कारण अलग था। हमें सूचना मिली थी कि कुछ लोग और कुछ फर्म्स जो हैं वो फर्जी बिल बना रही हैं, उसके साथ वो गुड्स सप्लाई नहीं कर रही हैं, और वो जो उनका जो कारनामा है वो काफ़ी बड़े स्तर पर चल रहा था और कई राज्यों में चल रहा था। तो उसमें राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली तथा अन्य राज्यों में चल रहा था। तो उसमें तीन लोग हमने गिरफ्तार किए थे और फिर मामला भी कोर्ट में लंबित है और उनका बेल एप्लीकेशन भी कोर्ट ने खारिज कर दिया है। अभी वो जुडिशल कस्टडी में है और अभी और भी गिरफ्तारियां उसमें हो सकती हैं।
सर, DGGI की जो कर चोरी पकड़ने की जो मुहिम चल रही है, इसमें तकनीक का कितना इस्तेमाल हो रहा है, तकनीक को लेकर आप क्या कहेंगे?
एक्चुअली ये तकनीक भी शामिल है और साथ में इसमें ह्यूमन इंटरवेंशन भी शामिल है। जो हमारा कंजर्वेटिव इंफॉर्मेशन सिस्टम रहता है जिसमें हमारे इंफॉर्मर्स रहते हैं, वो काफ़ी एक्टिवली हमें सपोर्ट कर रहे हैं, उनसे भी हमें इसमें जानकारी मिलती है।
कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि DGGI ने अपना हेल्पिंग हैंड करदाताओं के सामने बढ़ाया है। अब देखने वाली बात यह है कि करदाता इस हेल्पिंग हैंड से हेल्प लेते हैं या फिर कर चोरी करके DGGI की शिकंजे में फंसते हैं। कैमरा पर्सन त्रिलोक के साथ Vimal Kothari, first India news, Jaipur.